T20 world cup 2024 में एक बड़ा उलटफेर आज फिर से देखने को मिला है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, जहां world cup T twenty world cup 2024 के सेमीफाइनल में Afghanistan ने प्रवेश कर लिया है, तो वही Australia T twenty world cup 2024 से बाहर हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, ये बड़ी खबर लेकर आया हूँ दोस्तों। आप सबको बता दूं कि Afghanistan और बांग्लादेश का अहम मुकाबला होने वाला था और वो बहुत ही रोचक मुकाबला हुआ, जिसमें Afghanistan ने एक ओवर शेष रहते बांग्लादेश को हरा दिया है। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी ज़बरदस्त मुकाबला हुआ और ऐसा लग रहा था कि शायद कौन जीतेगा समझ में ही नहीं आ रहा था, लेकिन काफ़ी जद्दोजहद के बाद Afghanistan ने बांग्लादेश को हराकर पहली बार, जी हाँ दोस्तों, पहली बार T twenty world cup के सेमीफाइनल में प्रवेश कर लिया है। इससे पहले दोस्तों आपको बता दूं कि बांग्लादेश को हराकर Afghanistan ने काफ़ी बड़ा उलटफेर भी कह सकते हैं और इतिहास रचा भी कह सकते हैं। सबसे पहले नजर डाल लेते स्कोर कार्ड पर, तो सबसे पहले Afghanistan की बल्लेबाजी थी। आज भी यहाँ पर गुरबाज की एक अहम पारी रही, हालांकि उन्होंने गेंदें काफ़ी ज़्यादा ली, लेकिन उनकी इस पचपन गेंदों में तिरालीस रनों की जो पारी थी, जिसके बदौलत ही Afghanistan मेरे ख्याल से कि 115 रन तक जा पहुंचने में कामयाब रही। ज़ादरान ने भी 18 रन बनाए 29 गेंदों में, ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा गेंदें ली और सबसे अहम पारी रही राशिद खान की, जिन्होंने 10 गेंदों में 19 रन बनाए, जहां पर उनके बल्ले से तीन छक्के लगे, जो कि सबसे मेरे ख्याल से इम्पोर्टेंट पारी थी, क्योंकि अगर ये नहीं खेलते तो ये 115 तक भी पहुंचना नामुमकिन था। तो अगर बात करते हैं गेंदबाजी की, तो यहाँ पर सबसे बढ़िया गेंदबाजी की फिर से आर हुसैन ने बांग्लादेश के लिए लगातार ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर रहे हैं दोस्तों। उन्होंने चार ओवर में 26 रन देकर तीन विकेटें ली। तस्किन अहमद और मुस्तफिजुर ने एक एक विकेट ली। हालांकि Afghanistan के पांच विकेट गिरे, लेकिन फिर भी उनका स्कोर 115 तक ही सीमित रहा। शाकिब को यहाँ पर एक भी विकेट नहीं मिली, लेकिन उन्नीस ही रन दिए उन्होंने भी चार ओवर में। उसके बाद आए बांग्लादेश की बैटिंग, जिसमें लिटल दास, जी हाँ दोस्तों, लिटल दास उनचास गेंदों में चौवन रन बनाकर अंत तक not out रहे। यहाँ पर उसके अलावा किसी ने भी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किया। आप यहाँ पर देख सकते हैं जीरो फाइव फोर जीरो दस चौदह छः, और इसके अलावा भी देखेंगे तो यहाँ पर फिर से जीरो तीन दो जीरो, कोई भी यहाँ पर लिटल दास को साथ देते नजर नहीं आया। गेंदबाजी की बात करूं तो यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त गेंदबाजी की नवीन उल हक ने, जिन्होंने 3.5 ओवर में 26 रन देकर चार विकेटें ली और राशिद खान ने चार विकेटें ली चार ओवर में 23 रन देकर। तो यहाँ पर भी राशिद खान का जलवा बना रहा और गुलबदीन ने एक और फारूकी ने एक एक विकेट लिया और इस तरह से बांग्लादेश को काफ़ी रोचक मुकाबले में ऑल आउट कर दिया।
जिसके वजह से बांग्लादेश को Afghanistan ने हरा दिया है। तो कुल मिला के कुछ रिकॉर्ड्स की बात कर लेते हैं तो two bowlers with four wickets hauls in a twenty T twenty innings, मतलब एक वर्ल्ड कप के एक मैच में दो गेंदबाज ने चार चार विकेट लेने का ये कारनामा पांचवी बार हुआ है। चौथी बार माफ कीजिएगा, उमर गुल ने 25 रन देकर चार विकेट, शाहिद अफरीदी ने 19 रन देकर चार विकेट स्कॉटलैंड के खिलाफ 2007 में लिया था। मुजीबुर रहमान ने लिया था पांच विकेट, रशीद खान ने चार विकेट स्कॉटलैंड के खिलाफ शारजा 2021 में। उसके बाद फारूकी ने लिए थे चार विकेट, रशीद खान ने लिए थे चार विकेट 2024 इसी वर्ल्ड कप में न्यूजीलैंड को हराने में जब कामयाब रही थी, तो ये भी एक वहाँ पर है। और आज रहा राशिद खान ने तेईस रन देकर चार विकेटें, तो नवीन उल हक ने छब्बीस रन देकर चार विकेटें। तो यहाँ पर तीन चार में से तीन जगह पे Afghanistan के ही दो दो गेंदबाज यहाँ पर मौजूद है, जो कि काफ़ी बड़ी बात है। बात करते हैं अगले रिकॉर्ड की, तो carrying bat through a complete T twenty innings. जी हाँ दोस्तों, एक ही मैच में ओपनिंग के आकर लास्ट तक not out रहने का जो कारनामा है वो अब तक तीन बार हुआ है टी ट्वेंटी में। क्रिस गेल ने एक बार किया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं 2009 में श्रीलंका के खिलाफ। उसके बाद यहाँ पर ब, बालेरी, रेमीचंद बालेरी, यहाँ पर मुझे पता नहीं इनका नाम मैंने कभी सुना नहीं, इन्होंने भी 2023 में किया था। और अब लिटल दास इस लिस्ट में आ चुके हैं, क्योंकि लिटल दास अंत तक not out रहे, तो इन्होंने भी बैट कैरी किया है अंत तक और ओपनिंग के लिए आए थे। तो यहाँ पर तीन ही नाम है और इसमें बांग्लादेश के लिटल दास का नाम आया है, जो कि बहुत ही बड़ी बात है। दोस्तों बात करें Naveen ul Haq versus L B H in, मतलब left hander batsman T twenty world cup 2024, छियालीस गेंदों लेफ्ट लेफ्ट हैंडर गेंदबाज बल्लेबाजों को छियालीस गेंदें डाली है, यहाँ पर अड़तालीस रन भी दिए, लेकिन आठ विकेटें यहाँ पर लेने में कामयाब रहे। एवरेज छः का है, स्ट्राइक रेट पाँच पॉइंट पिचहत्तर का है, इकोनॉमी भी छः पॉइंट छब्बीस की है और डॉट्स उन्होंने पच्चीस गेंदें डाली। काफ़ी ज़बरदस्त रोचक है ये, हालांकि रिकॉर्ड नहीं कहेंगे लेकिन काफ़ी रोचक है ये भी। Most four wickets haul in men's T twenty, सबसे ज़्यादा चार या चार या उससे ज़्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड अब रशीद खान के नाम हो चुका है। उन्होंने नौ बार ऐसा कारनामा किया है T twenty international T twenty में, नौ बार अभी तक चार या उससे ज़्यादा विकेट ले चुके हैं। इससे पहले ये रिकॉर्ड शाकिब उल हसन के नाम था, जिन्होंने आठ बार ऐसा कारनामा करने में कामयाब रहे थे। इसके बाद अगर बात करें तो मैट हेनरी भी एक ऐसे, मैट हेनरी नहीं माफ कीजिएगा, हेनरी यू जी ए के है सात बार ऐसा करने में कामयाब रहे। दोस्तों अब बात करते हैं कि सेमीफाइनल में कौन कौन कैसे कब भिड़ंत होने वाली। सब सत्ताईस तारीख को ही दोनों भिड़ंत होने वाली है दोस्तों। सबसे पहले तो सत्ताईस तारीख को सुबह साढ़े पाँच बजे भिड़ंत होने वाली है साउथ अफ्रीका वर्सेस Afghanistan की, वो भी काफ़ी रोचक मुकाबला होने वाला है। और दूसरा मुकाबला रहेगा रात को भारत और इंग्लैंड के बीच। और यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको कल के वीडियो में ही बताया कि बारिश आने के काफ़ी चांसेस है, तो बारिश आती है तो क्या होने वाला है, कौन सी टीम आगे बढ़ने वाली है, वो वीडियो जाकर ज़रूर देख सकते हैं आप। वहाँ पे मैंने आपको सब क्लियर कर दिया है। तो I hope आप सबको वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। थोड़ा भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। साथ ही साथ अ, अ, अगर वीडियो थोड़ा भी पसंद आए तो ज़रूर लाइक कर दीजिए। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।